So, based upon the fact that whether there is only one or two organisms are taking part in the process of reproduction, reproduction can be broadly divided into two categories, asexual reproduction and sexual reproduction. सब तो पहला सी asexual reproduction दी कल कर दी है, जिस तरह विटास उसी देखे के आम ही अपना कोई पौदा है, जिस तरह गलाबदा पौदा है, और सी उसी टैनी कटके, एक कलम काटके लगा दने हैं, तो एक सिंगला और्गनिसमें आपना होईया, जिस तरह प्लांट दा पौदा पार्ड धर फ्लार, जिस दे विच उस दे मेल और मेल पौदा पौदा पार्ट सुन्दे है, की होस दे विच फलार इन कटके आपना होईया? नहीं न, वोस्दे विच सिर्फ की सी उस दी एक ब्राँच सी, वसी उस ब्राँच नू लेया, ते अलग तो जाके होगा था एट मींस वोस्दे विच सिर्फ एक कोई parent involved हो रहे है, सिर्फ एक कोई part involved हो रहे है वोस्दे विच किते भी कोई gamete formation नहीं हो रही, so this mode of reproduction is called asexual reproduction so when the organism is produced by single parent, with or without the involvement of gamete formation, the reproduction is called asexual reproduction हुने इस तो बाद चसी गल करते हैं, जो मैं अपा हुने गल कीती है कि साड़ी एक फसल पक के त्यार है बटा केड़ी फसल पक के त्यार है? कानक त्यार है, उस दे विच एड़ा है कि ये साड़ी कोई बीज हो निकल जानगे ते उन्ना बीजानु जो दोजीगा मागी, ता द्वारा फेर नमें बादे बन जानगे इट मीन्स उन्ना ने की किता, एक reproduction कम्प्लीट किती है ते उस reproduction दे विच उन्ना दा फ्लार वाला पार्ट इन्वाल होय है फ्लार दे विच दोनों पार्ट ने अंड्रोशियम गायनोशियम जड़ में सी पहला अलड़ी ये चीज़न सारी है प्लस वान दे विच पढ़ चुके हैं कि दोनों जदों पार्ट से इस दे विच इन्वालव हो रहे है when two parents are involved then this process of reproduction is called sexual reproduction ते sexual reproduction दे एक होर है कि इस दे विच हमें शैकी होएगा बटा gametes थी formation होएगी there will be formation of male and female gametes ते जदो gametes बन जान दे ते gametes से बनन तो बात दे विच फिर उन्ना दी की होंदी है fertilization भी होंदी है so fertilization जदों इस दे विच इन्वालव होंदी है तासी उसनों की बोल दनने है sexual reproduction ताहुन पर टाइड़ा है क्योंकि इस दे विच बेसिक चैप्टर है क्योंकि इस दे विच असी सारे जड़े अलग-लग modes है कि sexual reproduction दे वो study करने है कि वो discuss करने है ताहां sexual reproduction दे कुछ के characters है गया है जिस तरह सी गल कीती है कि इस दे विच सिंगल पेरेंट इन्वालव हो रहे है so offspring is produced by single parent only इह जड़ा process है गया है एहो ज़े organisms दे विच होंदे है जन्ना दी organization बड़ी simple है गी है then एस दे विच जड़ी है गया gamete formation जड़ी है गया ओ नहीं होंदी offsprings जड़े है गया है क्योंकि इच gamete formation नहीं हो रही ओ लग-लग parents तो नहीं आ रहे single organism तो ही एक नमा organism produce हो रहे है it means जड़ा नमा organism बढ़ रहे है क्योंकि single parent तो आ रहे है it means that will be genetically and morphologically similar to its parent so इस चीजनों सी की बोलांगे clone एदा मतलब जड़ा daughter cell है गया that will be exact copy or replica of the parent so इननों सी clones भी कह सक दे है so जड़ी गाल करी ये sexual reproduction दे modes जड़े है गया नदे ते ब्रीफ हसी देखिये नदे की की characteristics है गया है it involves only one parent single parent हो रहे है there is no gamete formation जो तो gamete formation नहीं होएगी ता मतलब उनना diffusion भी नहीं होएगी it means इनना देविज फर्टिलाज़ेशन भी नहीं होएगी then एपरसेस बड़ा fast होंद है it takes place in a very small period of time and there is rapid multiplication multiplication बहुत fast हो जान दी है क्योंकि जड़ा है गया मैं already गल कर चुके है it takes place in a very small period of time तो जो तो time period लगेगा तो multiplication बड़ी rapidly होएगी there is limited variation तो यह भी गल आलड़ी कर चुके है क्योंकि जड़ी है क्योंकि जड़ी है genetically तो morphologically that will be similar that's why एड़ा है क्योंकि इस दे विच variations जड़ी है गया हो नहीं हो नहीं हो नहीं हो नहीं हो नहीं है यह variations दा जो concept है मैं अलड़ी गल कीती है कैसी chapter 5 unit 2 दे विच जड़र detail दे विच पढ़ांगे so यह है किने कुछ characteristics of a sanctuary production इस तो बात दे विच बटा कड़ी कड़ी type सी हो जग दी है यह लग-लग methods है कि ऐसी one by one discuss करांगे binary fission है, budding है, fragmentation है vegetative propagation है sporogenesis हैगी है so coming slides से विच जड़ी इनन one by one discuss करने वाले है non-nall better idea है कि तुसी अपनी book दे उत्ते वी ज़ूर नेगा मारे इस lecture नों सुननतो बात दे विच उदे विच विता नों यह सारे एड़े हैगे modes जड़े इस sanctuary production दे हो मिलनगे सब तो पहला काल करते है binary vision दी vision दा मतलब होंद है divide हो जाना, किसी चीज नों divide करना binary दा मतलब दो पार्ट से विच ड़ाइड करना so जे साड़े को ड़े एक cell है गया वो एक cell ड़ाइड करके अपने वर के दो cell बना आन दा है एदा मतलब उस दी फिजन होगी and this vision is called binary vision so during binary vision the parent cell divides into two cells the cell division patterns vary in the different organisms एहे जड़ी है कि ये वटा directional भी हो सक दी है जान जड़ी है कि irregular भी हो सक दी है जमें असी कल करिये amoeba दी असी कल करिये amoeba दे विच वटा की है amoeba दी डी बाड़ी है वो irregular body होंदी है ताँ वोस दे बे चड़ी है कि जो दो division होंदी है इस देड़ा nucleus है कि starting दे बे चड़ा है कि nucleus जड़ा है कि हो दो nucleus दे विच ड़ाइड होना शुरू हो जान दा है ultimately जड़ा organism भी पूरी तरह ड़ाइड हो जान दा है ताँ ये binary fusion जड़ी है कि इस तरह amoeba दे विच होन दी है this is one of the simplest and uncomplicated method of asexual reproduction बड़ा simple method है कि parent cell जड़ा दो daughter cell से विच रवाइड कार जन दा है ते हर इक daughter cell को ले अपना-पना nucleus होन दा है ते क्योंकि येड़े है कि nucleus nucleus येड़े दोन ना दे है जड़े ने parent cell तो है ने it means genetic information जड़ी कितों भी कोई variation नहीं आई किते कोई recombinations नहीं होए इदा मतलव इस दे को ले इड़ी genetic information है बिल्कुल हो ही है जड़ी parent cell को ले सी इदा मतलव this is genetically identical to parent ते cytoplasm भी इना दे हैड़ा है विड़ाइड कर जन दा है ते साड़े को ले दो इकोल साइस देड़े data cells बाण जान देने परसेस अपने आपनों बार बार रपीट करता है ते data cells बाण दे जान दे ते इस तरह साड़े को ले large number of organism जड़े हैगी ने हो produce हो जान दे है इदिया एक्जांपल साड़े कोले हैगी ने जस तरह एक्जांपल साड़े कोले है amoeba है paramecium है amoeba द यसी होने होने गल कीती है आप थेड़ा हैगा amoeba दा ड्रावी किता सी यस यह है amoeba amoeba दे विच nucleus है cytoplasm है binary vision देखो इस दे विच के में nucleus जड़ा हैगा वो ड्वाइड हो रहे है दा इंcytoplasm भी ड्वाइड हो रहे है and finally साड़े कोले दो daughter cells आगे जड़े के लगबग एक दूसरे दे ब्राबर दे हैगे ने ते ओनना दे जड़ा genetic material हैगा वो genetic material पेरेंट देना मिलदा है इस दे विच तो सी देखो बटा के पेरामीशियम दे विच में तो नों दो nucleus दखाए है micronucleus and macronucleus एक पेरामीशियम कोड़े दो nucleus होन दे है जो macronucleus है एक polyploid होन दे है polyploid दा मतलब की है के एस दे कोड़े chromosome सेड़े हैगेने हो सेट यड़े हैगेने ज़ादा होन दे है दो तो ज़ादा होन दे है ते जो micronucleus है गए हो diploid होन दे है के पेर्स दे विच chromosome होन दे है एक सेट यड़ा chromosome सा होन दे है तक किसे भी paramecium देखो ले number of deployed nucleus जड़े है गेने जब micronucleus जड़े है गेने उहो एक तो ज़ादा भी हो सकते है सो असी काल करांगे micronucleus ही हो सकते है ति macronucleus एक कोई होगा ति इस करके nucleus कह रहे है हमें यह polyploid होंदा है ति इस जड़ा micronucleus है की होंदा है deployed होंदा है जड़ा macronucleus है गए इस cell दे जिनने भी non reproductive functions है गेने daily functioning जड़ी है गिया उस दिले genes नों express करना हो सारा कम जड़ा है गए हो macronucleus होंदा होंदा है ति जड़ा दूसरा nucleus macronucleus है गए यह generative होंदा है इदे को ले genetic material होंदा है ति genetic material जड़ा है गए हो एक generation तो दूसरी generation ता केड़ा है पास होंदा है ता इस दे विचे में दखाई दे रहे है के दोनों nucleus जड़े है के ने divide कर रहे है micronucleus जड़ा के मैं already गल कर चुक है कि depoloid है is the mitotic division हो रही है ति जड़ा macronucleus है गए is the amatic division हो रही है यह का पॉलिप्लाइड है गए है ति जड़ा है के नाल नाल इस दाड़ा oral group कोई होंदा है वो पहला disappear हो रहे है ति जड़े हैं नमी appear हो गए दो ति बिलकुल बिचकार तो इसने ड़ाइड हो जाना है contractile vacuels नमी बन गए ति साड़े कोड़े दो जड़े है गए ने डाटर जड़े है गए पैरामीश्यम बन गए division बिचकार तो होई है तासी इसनो transverse division भी बोल दने है ता इस तरीक के नल एक पैरामीश्यम जड़ा है गए उस तो दो पैरामीश्यम बन गए के में बने हैं फिजन नल बने हैं की दो पेरेंट इनवाल होई है no single parent is involved it means this is asexualry production divide दो छो रहे है सो फिजन के डिया गी binary fission सो यह है गए types of asexualry production दे बिच पहला mode binary fission हुन बेटा सी next mode बाल जा रहे है next mode है fragmentation fragmentation दा मतलब parts से बिच टूट जाना तो यह कहो जा asexualry production दा method है जस दे बिच आर्गनिजम जिमें spiral गयरा है जहां प्लैनेरिया वर गया आर्गनिजम है इन दे जो parent body जड़ी है वो बहुत सारे parts से बिच टूट जान दी है जिमें इते अपने कोले तिन parts से बनगे तिन fragments बनगे तो हर एक एड़ा part है उस दे कोले capacity हों दी है कि वो पूरे पूरे organism दे बिच अनवर्ट हो सकता है इदा मतलब एक organism तो fragmentation किन्ने बनगे तिन बनगे ज़्यादा भी उससे जड़ा है कि आपने कोले mode of sexual reproduction है कि इसनों उसी बोल देने है fragmentation साड़े लिए important चीज की है कि किस दी किदे विच हो रहे है example कि इस दी plan area है spiral गहरा है सो असी जड़ा है कि examination point of view तो चलिए ते साड़े लिए examples ज़्यादा important हो जाने है इननों ज़रूर तो सी द्यान दे विच रखना है next आपने कोले है budding वैसे बटा तो सी शोटी एक class दे विच भी पढ़ चुके हो सो असी जड़ा है कि budding दे विच की पढ़ दे है कि एक organism है जो में दखाई दे रहे ता नो screen देते ता यह hydra है hydra दे विच की है यह जड़ा एक organism है इस organism देते एक छोटा ज़ड़ा है कि पार्ट जड़ी का produce जड़ी है कि और दखाई दे रही है देन ए गोरो तरह जड़ा रही है बट इस तिल अटैच्च to the parent body उस दे नाल अटैच्ट है कि ऐते ट्वड वेल्पो रही है हौल ड बड़ गोरो कर जड़ा है जड़ु है पुरी तरह गोरो कर जड़ा है तो इस ड़ल सबीड बड़ा है and it remains attached initially to the parent cell but eventually it gets separated wholly wholly separate हो जान्द है and matures into a new individual this mode of asexual reproduction is called budding and example is hydra साड़े कोले next mode है गया है gemule, gemule formation तो हुन gemule formation की दे बिच हों दी है इस sponges दे बिच हों दी है actually जड़े है gemule है यह है कि तरीके दी budding है but यह budd है कि internal जिमें आसी पहला गल कीती सी hydra दे विच बड़ बान रहा सी but वो externally बान रहा सी तो इत्थी जड़ी budding हो रही है यह budding internally हो रही internal buds है कि so gemules are the internal buds which are found in sponges इस sanctuary production दे विच यह नवालब हों दे है internal buds है गए है इनकोल कैपेस्टी हों दी है during favorable conditions इह पूरे एक organism दे विच डिवेल्प हों दी कैपेस्टी रख दे है तब बटा इह डाइग्राम जिड़ा तो डी बुक दे विच बने होया है यह बाला विक्चर में बुक दे विच चो ले है इस तरह दा बने होया है बट आज दा दूसरा है गए यह अपनी बुक दे विच नहीं है यह तो अनु समझा अंदेली में इस करके ले है क्योंकि इस तो कुछ क्लियर नहीं हो रहे है labeling नहीं है एक्चली यह जड़ा जैमियूल है जड़ा internal bud है इह आर्चियोसाइट्स सेल्स दा गुरूप होंदे दे विच जिनने भी यह सेल्स हैगे ने सारे आर्चियोसाइट्स हैगे ने उप्रों इदी कोपनिंग होंदी है माइक्रोपाइल इस दे बाहर जड़ी हैं गया protective coverings हैं गया outer covering है inner covering हैगी है ताँ actual दे विच asexual reproduction दे विच help की ने करनी है न archiocytes ने करनी है जड़े के सेल्स दे अंदर पाई है during favorable condition micropilar end दे विच ओहे बाहर आँगे ते बाहर आके जड़ा है गया एक full जड़ा है गया sponge जड़ा है उस दे विच grow कर जानगे उस दे विच develop कर जानगे ताँ ए जड़ा है बटा अपने को लिए jamil formation है this is the mode of asexual reproduction जड़ा के की दे विच हुंद है sponges दे विच हुंद है ताँ इस तो next बटा एड़ा है अपने को लिए mode है वो है spore formation इस दे विच बटा तुसी बहुत सरे आर्गनिजम इस तरह दे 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 देखे होंगे जिस तरह आपना कहतने है कि यीस्ट है गिये उल्ली है गिया हो उस देड़े है गिने छोटे छोटे इड़े हो ब्लैक कलर देड़े है कि स्पोर्ट ये बन जान्दे है spores हुंदे है तही जनली proto जो उस दे विच हुंदे है कुश्क बक्टीरिया दे विच प्लांट्स ये फंजाई दे विच हो सायद है कि यह रिप्रोडूस कर दे भाई spore formation spores are the structures which are naturally grown as a part of organism's life cycle so organism दे life cycle दे विच naturally बन दे है ते उस तो separate हो जान्दे है disperse हो जान्दे है disperse जो में seeds dispersal हो जान्दे है बलकुल उसे दरीके नड़े ने dispersal हो जान्दे है by air or water and when conditions are favorable ता हर एक spore जड़ा है गा एक separate organism दे विच ग्रोव कर जान्दे है ता एक कुशाब तक जड़ा है जैसी पैरल्ल सेक्षुरी production दा मैथर लेकर चलिए कि जैने plants sexually reproduce कर दे है ता उन्हें seeds बन जान्दे है seeds जड़े हैं डिसपर्स हो जान्दे है आले द्वाले air जा वाटर नला seeds disperse होंदे है ता ओ जड़े हैं ने seeds लग लग जगा दे जाके यड़े हैं नमा organism बढ़ जान्दे हैं बिलकुल ओसे दरी करना sports होंदे है sports जड़े हैं बस इन दा फरक की है कि एहे बने के मैंने asexual production बने हैं इस दे विच gamete formation नहीं सी होई दो पेरंट जड़े हैं नहीं इन वालव नहीं सी होई ता यह जड़ा बटा इस तो बात दे विच में मैं इस दे विच गल की तिया dispersal दी ओड़ा topic separately जड़ा है चैप्टर टू दे विच बड़ा retail दे विच बढ़ांगे दन बटा है Canadian यह जड़े है कि नहीं देखो एक तरीके ना अपने कोड़े sports ही ने इते screen दे तो इसी देखो एजड़ा Canadian इड़िया formation हुंदी की देविच है पैंसिलीम देविच हुंदी है ता इस देविच जड़ा है कि ना विटा एक तरीके ना अड़े है जड़े उत्ते sports ही बान रहे ने बटे ना sports नो इत्ते specific नेम देता गनेड़िया ता फरकी है विटा कुछ भी नहीं है कि ता एक तरीके जड़े विच्ची जड़े है कि ने उस sports develop हुंदे है ते ओधे विच्ची रहेंदे ने जदों तक के उन्होंनों maturity नी मिल जांदी बट कनेडिया formation देविच की हुंदी है एहे प्रडूस्ता उसे तरीक किनाली कसल देविच हो रहे है बट maturity तक नी देविच रहेंदे मच्य means है कि जड़े है कि इसी कैसा देए कि sports जड़े pencilium दे है कि अनुनों से की बोलांगे Canadian ता इस तरीक ना अलगलग जड़े है कि साथे को ले मोड्स ने ता बटा हुंद तक जड़े हैं मैं तो डिनल डिसकस कीते ने एसेक्शियल मोड्स जड़े जी देविच बाइंदरी फिजन दी इसी गाल कीती है बडिंग दी गाल कीती है कनेडिया फर्मेशन दी गाल कीती है जै मियूल्स दी गाल कीती है है सो यह लगलग तरह दे मोड्स ऑफ ऐसेक्शरी प्रोडक्शन है गी है सो हूं तक वेटा मैं करवाई है आज जा पाइड़ा है गए इत्थ हूं तक ही करांगी इस तो बाद देविच जो नेक्स टॉपिक है गा तो डा हो जिस देविच साथ युदि वेजिटेटी प्रोप आए होई है उन्होंनों पड़ों ते एस वीडियो नों तुसी वेख के अपने जड़े हगे है बटा हो नोट्स भी त्यार करूं ता के जड़ा हगे सान्नों इस चैप्टर देविच असी वद्य तरीके ने तैरी कर सकी है तो एंड़ दे विच एड़ा हगे बटा मैं वो स पैस्त दे विच सी कल केती है पैंसलीं दे विच की डिच है गीने जैमीम्ड की डिच ए गैने सपांच है गय है बडिंग की डिच हो रही है है हाइड़ा हे हो रही है सो यэ अ अलगब नग है है अज मोड्स कीते इतअ तक तुसी सिघ भड़ो तCar से नेक्स असी फएल नक्स लक्चर देविछ लमागे, थेंक यू